Hey everybody, hello and welcome back to our channel Info Island. तो गाइज आज हम आ चुके हैं वापस आपके लिए एक प्रैक्टिस टेस्ट पेपर सीरीज लेके, उसका पार्ट टू लेके। तो गाइज आज हम डिस्कस करेंगे जनरल हिंदी के बारे में। तो गाइज जैसे कि आप लोग जानते हैं UP Police Constable 2024 का आपका examination 18 फरवरी को होने वाला है। तो गाइज आप लोगों में से जो जो लोग UP Police Constable की तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि मैंने अपने आप पिछले वीडियो में भी आपको बताया था कि अगर आप UP Police Constable की तैयारी कर रहे हैं तो आपको किस बुक को रेफर करना चाहिए, कौन-कौन सी ऐसी subject wise topic wise book हैं जो कि आपको हेल्प करेंगी, मैंने डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कराया था। तो गाइज अगर आपने वीडियो को नहीं देखा है तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, चैनल पर विजिट करिए और UP Police Constable से रिलेटेड जितने भी वीडियो हैं देखने के लिए चैनल पर विजिट करें। तो guys coming back to our today's video, आज के वीडियो में हम UP Police Constable में जो आपका जनरल हिंदी यानी कि सामान्य हिंदी का जो सेक्शन होता है उसमें किस तरह के सवाल आपसे पूछे जाने वाले हैं, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, वो सारे आज के इस वीडियो में हम देखेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग है? तो गाइज स्त्रीलिंग पुल्लिंग के जो सवाल हैं ये काफी ज्यादा रिपीट हो रहे हैं, ऑलमोस्ट हर examination में पूछे जा रहे हैं हिंदी सेक्शन में, तो प्लीज अच्छे से उसकी तैयारी आपको करना है। तो कोयल यहाँ पर करेक्ट आंसर है। ऑप्शंस आप पढ़ लीजिएगा, आपको चार ऑप्शंस दिए जाएंगे, केश, कोयल, कोकिल, कान। तो कोयल is the correct answer. व्यक्तियों के समूह को क्या कहते हैं? भोड़, जिस भीड़, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि चार ऑप्शन दिए जाएंगे। तो गाइस ऑप्शन आप देख लीजिएगा, मैं आपको करेक्ट आंसर बता रही हूँ। निम्नलिखित अनेक शब्दों के बदले एक शब्द लिखे जो मृत्यु के समीप हो। तो गाइस करुणासन्न is the correct answer. दुर्बोध शब्द का सही अर्थ क्या होता है? जिसे सरलता से ना जाना जा सके। गाइस इंपॉर्टेंट ये है, बाकी के ऑप्शंस आपको पढ़ना इसीलिए इंपॉर्टेंट है जिससे कि आपको बाकी का मतलब क्या होता है वो भी पता चल सके। पीपल पात सरिस मन डोला, इसमें कौन सा अलंकार है? तो गाइस उपमा अलंकार is the correct answer. कौन सा शब्द तद्भव है? दही is the correct answer. चार दिन की चांदनी मुहावरे का अर्थ क्या होता है? तो गाइस पुनर् is the correct answer. मिलनसार शब्द में कौन सा प्रत्यय है? तो सार is the correct answer. निम्नलिखित में से अशुद्ध वर्तनी कौन सी है? खयाती is the correct answer. निम्नलिखित में से कौन सा शब्द महेंद्र शब्द का पर्यायवाची नहीं है? राजा is the correct answer. निम्नलिखित में से कौन सा शब्द इति शब्द का पर्यायवाची है? तो बाधा is the correct answer. निम्नलिखित में से कौन सा शब्द उसर शब्द का विलोमार्थक है, यानी कि उपजाऊ?
निम्नलिखित में से कौन सा शब्द ठाकुर शब्द का अनेकार्थक नहीं है? रूप। संस्कृत भाषा के पहले कौन सी भाषा थी? तो प्राकृति इज द करेक्ट आंसर, जो कि संस्कृत भाषा से पहले थी। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी कौन सी है? तो यथार्थोन्मुख इज द करेक्ट आंसर. निम्नलिखित में से कौन सा संधि विच्छेद सही है? तो गाइज मही प्लस इंद्र, नदी प्लस ईश, वधु प्लस उत्सव, ये सभी आंसर आपके करेक्ट हैं। चौकोर शब्द में कौन सा समास है? तो द्विगु समास इज द करेक्ट आंसर. ठन ठन गोपाल मुहावरे का अर्थ क्या होता है? खोखला। रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है आपको। वर्षा होगी तो फसल डैश होगी अच्छी इज द करेक्ट आंसर. वर्षा होगी तो फसल अच्छी होगी। कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिकाय में कौन सा अलंकार है? तो यमक अलंकार इज द करेक्ट आंसर. उज्जवल शब्द का शुद्ध रूप क्या है? उज्जवल। समान, समान धर्मी व्यक्तियों के जमाव को क्या कहते हैं? सम्मेलन। सर्वोदय का संधि विच्छेद करना है तो सर्व प्लस उदय इज द करेक्ट आंसर. आत्मनिर्भर किस समास का उदाहरण है? तत्पुरुष। ओके गाइस, वो थे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। अब हम आपको कुछ महत्वपूर्ण मुहावरे बताने वाले हैं अलॉन्ग विद देयर मीनिंग, जो कि आपको एग्जाम में बहुत ज्यादा हेल्प करेंगे। पहला है कान देना, जिसका मतलब होता है ध्यान देना। मुंह दिखाना, जिसका मतलब होता है प्रत्यक्ष होना। सर्द हो जाना मतलब ठन जाना। आग में घी डालना मतलब और भड़काना। काला अक्षर मतलब निरीक्षण। आस्तीन का सांप मुहावरे का अर्थ कपटी दोस्त। कान भरना शिकायत करना। नाक रगड़ना विनती करना। गाल बजाना डींग हाँकना। लल्लो चप्पो करना यानी कि किसी की खुशामद करना, जिसे आप इंग्लिश में कॉमनली बटरिंग के नाम से भी जानते हैं। ओके गाइस, वो थे मुहावरे। अब हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं कुछ इंपॉर्टेंट पर्यायवाची शब्द जो कि आपकी प्रैक्टिस को नेक्स्ट लेवल लेकर जाएंगे और आपकी प्रिपरेशन को बूस्ट अप करेंगे। ओके गाइस, तो यहाँ पर मैंने आपको एक पूरी लिस्ट प्रोवाइड करा दी है पर्यायवाची शब्दों की, तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे शब्द दिए गए हैं जैसे अतिथि, जिसका पर्यायवाची शब्द मेहमान, पाहुन, आगंतुक, अभ्यागत। तो गाइस इसी तरह से आप बाकी जो यहाँ पर दिए गए हैं जैसे कि अश्व, अधर्म, अचल, अनुपम, अमृत, अंबा, अलंकार, अहंकार, अरण्य, इन सब के पर्यायवाची शब्द यहाँ पर देख सकते हैं। अच्छे से पढ़ लीजिएगा बिकॉज ये बेहद ज़रूरी है आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी के लिए। नेक्स्ट, अंकुश, अंतरिक्ष, अर्ध, अंतर्धान, अंबर, अंतर्गत, अंक, अंकुर, अंकुश, अंग और अंग्री, और इन सब के भी पर्यायवाची शब्द यहाँ दिए गए हैं।
अंचल, अचानक, अटल, अटखेली, अमृत, अयोग्य, अभिप्राय, अर्जुन, अवज्ञा, अश्र, असुर, अवरोध, ये सारे आपको यहाँ पर दिए गए हैं। अंत में आता है अतिथि, अतीत, अनाज, अनाड़ी, अनार, अनिष्ट, अनुकंपा। तो गाइज ये सारे इंपॉर्टेंट पर्यायवाची हैं, प्लीज़ आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। मैं एक एक रीड आउट करूंगी तो ऑब्वियसली वीडियो लंबी हो जाएगी। तो चलिए बस आज के लिए इतना ही, दैट्स इट गाइज, आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा, हेल्पफुल लगा। अगर येस तो give it a big fat thumbs up और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और यस, कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर से बताइएगा कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं। And yes, we will see you soon again in our next video. Thank you so much for your time. Thank you so much for watching.